हम एक साधारण इंसान हैं और इंसान होने के नाते हमारे जीवन के अंदर कई बार कुछ ऐसी अप्रत्याशित घटनाएं घट जाती है जिसको लेकर के अपन काफ़ी उदास हो जाते हैं, काफ़ी निराश हो जाते हैं, भगवान को न जाने कितने प्रकार के उल्हाने देने शुरू कर देते हैं। कारण ये है कि हम समझ नहीं पाते उस प्रभु की लीला को, लेकिन सच्चाई यही है कि वो जो भी करता है सही करता है, बहुत सोच समझ करके करता है, इसलिए उसकी लीला को समझना हमारे वश की बात नहीं है। लेकिन भगवान सही ही करते हैं, ऐसा क्यों? देखिए, एक कहानी के माध्यम से मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं। एक बार एक राजा अपने मंत्री के साथ में जंगल के अंदर आखेट खेलने के लिए, शिकार खेलने के लिए गया हुआ था और एक हिरण को देख करके राजा ने धनुष के ऊपर अपनी प्रत्यंचा को चढ़ा दिया। जैसे ही वो निशाना लगाने ही वाला था कि अचानक उसके पास में से एक सुअर गुजरा और वो राजा को धक्का देते हुए, राजा से टकराते हुए निकल गया। ऐसा करने से निशाना तो चुका ही चुका, लेकिन उस प्रत्यंचा की वजह से राजा की अंगुली के अंदर चोट आ गई, उसके अंगुली से रक्त बहने लग गया और वो काफी पीड़ा से पीड़ित था। ऐसी स्थिति में उसकी नजर अपने मंत्री पर पड़ी। मंत्री ने कहा, भगवान जो करता है अच्छा ही करता है। अब आप सोचिए सब, ऐसी स्थिति के अंदर जब आप पीड़ा से करा रहे हो, दर्द के मारे परेशान हो और उस समय आपको आकर के कोई ये कहे कि जो हुआ वो अच्छा ही हुआ, सामान्य बात है, गुस्सा तो आना ही था। राजा को भी गुस्सा आ गया, बोले कह दिया भगवान जो करता है अच्छा करता है, अगर अच्छा ही करता तो ऐसे निकल जा, मेरे पास में से निकल जा, तू कहीं और चला जा। बस राजा की आज्ञा सिरोधार्य। मंत्री राजा को छोड़ करके दूसरी दिशा के अंदर आखेट करने के लिए निकल गया। राजा कुछ आगे ही बढ़ा था कि कुछ नरभक्षियों ने आकर के राजा को घेर लिया और उसको पकड़ करके वो अपने राजा के पास में लेकर के चले गए, जहां पर नर बलि देने की तैयारियां हो रही थी। राजा को स्नान इत्यादि करके और नवीन वस्त्र पहना करके और बलि देने के लिए जैसे ही उसको मंदिर के अंदर देवता के सामने प्रस्तुत किया गया, उस पुजारी ने राजा का निरीक्षण किया और उसने पाया कि उसकी अंगुली कटी हुई है, उसमें से खून निकल रहा है। पुजारी ने मना कर दिया कि इसकी बलि नहीं दी जा सकती, इसका अंग भंग है और अंग भंग की बलि देना संभव नहीं है। जैसे ही ये बात पुजारी ने बताई तो राजा ने कहा कि इस इंसान को छोड़ दिया जाए और तुरंत उस राजा को उस मंत्री की बात याद आ गई कि मंत्री कह रहा था भगवान जो करता है अच्छा ही करता है। वो भी सोचते सोचते जंगल के अंदर कुछ कदम आगे बढ़ा था, एक नदी के किनारे पहुंचा तो वहां उसका मंत्री जो है भजन कीर्तन करने के अंदर मस्त है।
राजा दौड़ करके मंत्री के पास में गया और उसको गले लगा दिया। उसने सारी घटना उसको सुना दी और कहा, बिल्कुल सही कहा था तूने कि भगवान जो करता है अच्छा ही करता है। ये बात तो मेरी समझ में आ गई, लेकिन मेरी समझ में ये नहीं आया कि मैंने तुझे वहां से निकाल दिया था, इसमें भगवान ने तेरा क्या अच्छा किया। मंत्री हंसा, मुस्कुराया और उसने कहा कि भगवान, अगर आपने अपने साथ में से मुझे नहीं निकाल दिया होता तो अपन दोनों साथ होते, और अपन दोनों साथ होते तो Narbhakshi अपन दोनों को कैद करके लेके जाते। आपके तो अंग भंग में आप तो बच गए, लेकिन मेरी तो बलि चढ़ जाती ना। राजा हंसा, मुस्कुराया और उसने इस बात को स्वीकार किया कि बिल्कुल उस प्रभु की लीला को हम समझ नहीं पाते हैं कि वो जो भी करता है सही करता है, बहुत सोच समझ करके करता है, इसलिए उसकी लीला को समझना हमारे वश की बात नहीं है।